दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बैल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले मैं भारत को भारती अता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूं उस काम में लगा हूँ अभी चूना और मैथी दो ऑशदी की माहिती मैंने आपको दी शबन में आई अभी तीसरी एक माहिती और दी जैसे चूना है मैथी है ऐसे ही अपने स्वेंपाग घर में बहुत अच्छी ऑशद है उसका नाम है दाल चीनी बहुत ही अद्बुर्ट है ये दाल चीनी इतनी आएंगे सुनके दाल चीनी का पाउडर और मद दोनों मिलाकर अगर कोई भी ले सुबह एक चमश दाल चीनी का पाउडर और एक चमश मद दोनों मिलाकर अगर कोई भी खाए तो ट्यूबर कुलोसिस माने टीवी अस्थमा ब्रॉंकियल अस्थमा और अस्थमा के फैमिली मे होने वाली जितनी भी विमारिया है जो एलर्जी से ज़्यादा शुरू होती है ये सब को ठीक करने की ताकत दालचीन में दम भरता है सास भरती है दस कदम भी चल नहीं सकते चले तो बैठना परता है इन सब की आउशली दालचीने काने का गेपका दालचीनी का पाmbour बनाइए मजते में मिलाके खाई और अगर व्त क करते कि का शूरौं की गंभीर रोब में कामाकी आका ग्रWow नबजन कम बच्चों को ठीक कर देरिय। बहुत अध्यूकित रहतों को तो रसवय में जुरूर कि अदर येिज़ पहुता है कभी भी आप उसको उफ्योक करेंगे धू कानी सबे ही लगाने के खा सकते हैं जांचेनी तो सब्सभी में डाल की खाने की चीज एक विच्छीं में जांट होती है गरम मसाले में दाजचीनी के बिना चलता नहीं तो मसाले में तो दंती ही है लेकिन अलग से आप उसको उप्योग करें तो वो बहुत ही अच्छी आउश्ड है प्रमान दाजचीनी पाउडर एक चमच मत अगर मैथी खा रहे तो इसकी जरुज़त नहीं ये खा रहे तो मैथी की जरुदत नहीं एक बार में एक ओशली खाईए जी बच्चों को मात्रा कम करिये आधा चमच काफी होता है बच्चों को बड़े लोगों को एक चमच एलर्जी के लिए एलर्जी के लिए बेस्ट मेडिसिन है दाल्ची बार में किसी भी तरह के लिए पिल लाइट कमेंट और शेयर करें और हाँ हमारा Android एप डाउनलोड करना ना भूलें झाल झाल